इंसान जितना बड़ा नजर आता है बड़ी बड़ी बातों में, कास उतना ही नेक होता अपनी नियत और इरादों में, हम जिन्हें अपना समझ कर सब बोल जाते हैं, पता नहीं क्यों वही हमें अकेला छोड़ जाते हैं, ये ही तो है खासियत जिंदगी की, कर्ज वो भी जिंदगी गुजरने लगी है, अब तो किस्तों पर, ये कुछ ग्राम का मोबाइल भारी पड़ गया है रिस्तों पर, माफी मांगने से कभी ये सावित नहीं होता, कि हम गलत और वो सही है, माफी का असली मतलब है, कि हम में रिस्ते निभाने की काविलियत उनसे ज्यादा ह तारीफ किये बिना कोई खुस होता नहीं, और जूट बोले बिना किसी की तारीफ होती नहीं, वो करीब ही ना आये तो इजहार क्या करते, खुद बने निसाना तो सिगार क्या करते, मढ गए पर खुली रखी आखे, इससे ज्यादा किसी का इंतजार क्या करते, बिमारी खरगोश की तरह आती है और कच्छुए की तरह जाती है जबकि पैसा कच्छुए की तरह आता है और खरगोश की तरह जाता है लोगों का क्या है वो तो कुछ भी बोल कर निकल जाते हैं जब हालात बदलते हैं तो लोगों के बोल भी बदल जाते हैं कुछ लोग आशो की तरह होते हैं, पता ही नहीं चलता साथ दे रहे हैं या साथ छोर रहे हैं, अधिक दूर देखने की चाहत में बहुत कुछ पास से गुजर जाता है, लोगों को भरपूर सम्मांग दीजिए, इसलिए नहीं कि ये उनका अधिकार है, बलकि इसलिए कि आप में संसकार हैं, लोग कहते हैं कि किसी के चले जाने से जिंदगी अधूरी नहीं होती, मगर ये भी सच है कि लाखों मिल जाने से उस सक्स की कमी पूरी नहीं होती, पेट में गया जार सिर्फ एक व्यक्ति को मारता है, और कान में गया जार सैक्रों रिस्तों को मारता है, रहती इंसान के खामोशी को समझना सीखो बातों को नहीं क्योंकि एक बात के तो हजारों मतलब होते हैं जब इनसान नए लोगों से मिलता है तो पुढाने लोगों को भूल जाता है लेकिन जब नया इनसान दिल दुखाता है तो याद पुढाने ही आते हैं अक्सर गलत इनसान पे भरोजा करने के बाद ही सही इनसान को पाचानने की समझ आती है जब किसी का दोगला चेहडा सामने आता है ना सच मुझ तब उस पर नहीं अपने आप पर गुस्सा आता है जिन्दगी को कभी तो खुला छोड़ दो क्योंकि बहूत संभाल कर रखी चीज वक्त पर नहीं मिलती जिन्दगी हमें कई बेतरीन दोस्त दे सकती है लेकिन सच्चे दोस्त हमें बेतरीन जिन्दगी दे सकते हैं एक साथ चार कंधे देखकर मूर्दे के मन में एक विचार आया एक ही काफी था अगर जीते जी सहारा मिला होता जीना है तो उस दीपक की तरह जीओ जो बादसाह के महल में भी उतनी ही रोशनी देता है जितनी किसी गरीब की जोपड़ी में कहीं जिद पूरी, कहीं जरूरत भी अधूरी, कहीं सुगंध भी नहीं, कहीं पूरा जीवन कस्तूरी मिर्थिव के बाद यही है करवा सच पतनी मकान तक, समाज समसान तक, पुत्र अगनी दान तक और केवल आपके कर्म भगवान तक गलत होकर खुद को सही सावित करना उतना मुश्किल नहीं जितना सही होकर खुद को सही सावित करना एक वक्त था जब घर में उजाला करने के लिए दिया जराते थे अब दिया दिखाने के लिए घर में अंधेरा किया करते हैं चुबता तो बहुत कुछ है मुझको भी तीर की तरह मगर खामोस रहता हूँ मैं अपनी तकदीर की तरह छोटी-छोटी खुशियां ही तो जीने का सहारा बनती है ख्वाहिसों का क्या है वो तो पल-पल बदलती है प्रेम से रहो दोस्तो जरा-जरा सी बात पर रूठा नहीं करते मत्ते वही सुन्दर दिखते हैं जो साक से तूडा नहीं करते समझदार एक मैं हूँ बाकी सब नादान बस इसी भड़म में घूम रहा आजकल हर इंसान रात नहीं होगी तो सुबह का मात्व ही नहीं होगा दुख के बादल नहीं आएंगे तो सुख का अनुभव ही नहीं होगा तुमसे बिछडे तो मालूम हुआ कि मौत भी कोई चीज है जिन्दगी तो वो थी जो हम तेरी माफिल में गुजाराए दड़िया बनकर किसी को डुआना बहुत आसान है मगर जड़िया बनकर किसी को बचाए तो कोई बात है कास आपकी सूरत इतनी प्यारी नहोती कास आपसे मुलाकात हमारी नहोती सपनों में ही देख लेते हम आपको तो आज मिलने की इतनी बेकडारी नहोती गलत फाहमी का एक पल इतना जरीला होता है जो प्यार भड़े सौलम हो को एक पल में भुला देता है पाहंकार दिखा कर किसी रिष्टे को तोरने से बहतर है कि मापी मांग कर रिष्टे को दिल से निभाया जाए तू दूर है मुझसे और पास भी है तेरे कमी का एहसास भी है दोस्त हमारे लाखो है इस जहां में पर तू प्याड़ा भी है और खास भी है हर बात पर तुम्हारी जो जूटी वाह वाह करेंगे देख लेना एक दिन वही तुम्हें तबाह करेंगे मौका देने वालों को धोखा और धोखा देने वालों को मौका कभी भी नहीं देना चाहिए